आप्थमालोजिस से आखे चेक कराता हूं क्यूंकि मेरी आखे वी क्या इसलिए जो आप्थमालोजिस बोलता है वह पहले मैं घर में बन बाता था टाइम नहीं था मेरे पास सारा दिन ऑफिस के काम से बागता रहता था अब अराम से जाता हूं प्रीमियम कॉंसल्टेशन लेता हूं अलग से प्रीमियम ओपीडी के पैसे देता हूं सो लोग बैठे होते हैं मैं 500 रुपे एक्स्ट्रा देके सबसे आगे लाइन में आ जाता हूं नाइस ब्लैक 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 होती ब्लैक क्या वार है पैस उसे सब कुछ पहले यार कभी ऐसे बहुती कंजूस तरह से रहा हूं है तो जॉब करता रहा और ठक गया मैं तो मुझे लगता इशुड पैंपर माईसल्फ गिवन मैं बैड हेल्थ नौ पैसा मनाने में ब्यस्त ह किस गया मैं जवानी में अपनी बहुत बुरी तरह से बहुत आपने मास्टर्स भी नहीं करी थी सिद्धा बैचलर्स का जॉब येस मुझे बहुत जद्दी योग कि पैसा कमाने है वह भी सर कमाया कुछ नहीं कमाया एन्यवे जो अच्छे के लिए होता हेल्थ बज़ गई है अब योगा करा करो ने अब रेगुलर हो बिलकी मैं मेरी मॉट भी आप जो है ना वह भी आप जिम चोड़ रहे है अब योगा करेगी मैं तो योगा कर रहा है ना वैसे बताओ तो योगा में भी फ्लेक्सिबिलेटी चाहिए होती है मेरी तो बहुत इंप्रूव हो रही है मेरा राइट शोल्डर जाम है ओ वह नहीं कर पाता जादा वह खोल रहा हूं मैं प्रैक्टिस से काफी इंप्रूव्मेंट है वट इटल टेक और मैं अभी बॉड़ी को ट्वैलियर्स और जेमन बिफोर ड़ाइब दन नतिंग तो अब तो सिस्वारने में दो साल तो लग जाएंगे लग सकते हैं लग सकते हैं बोल दिया मेरे को ट्रेनर ने कि आपका बॉड़ी जो एक सब्सक्राइब पीछे पूरी मसल्स आपकी बैक की हेड टू टो यूर जैम विरोधा भास है शरीर में विरोधा भास है आपके मेरे में तो क्या हो था मैंने योग स्वेश से शुरूगे कि मेरे यहां पना क्या कहतते हैं मेरी गड़ता पुरी बैंड होगी क्या आपके की तरफ पूड़ी जादा है हाइट बढ़ती है बच्चों की कमजोर होते हैं तो हो जाता है मेरा कर दोसरा इवाणि है यहां मेरा क्या कंजोर न कर यहां विरोस नबї नौपर नौपर है बच्चों किलोन हुड ने सकते हैं वर ने सेबच्छा निबच्छा है तो हैं बच्छा नि फॉट्पिर तेंद दर मारती हो दो नहीं चलता हुआ वो डरती निये दंदा आगने से घटाइम नहीं होता भाई बोलती बंद हो जाती है लुटी बंद हो जाती है लुटी बंद हो जाती है लुटी बंद हो जाती है and the whole actual responsibility in Indian system is mail यह जाती है तो जाती है you're so stressed out you don't feel like talking that's a problem I can completely empathize with him it is not his he's doing it deliberately he is left with no energy to talk smile, just silent बोलती बन्द बोलते हैं इसको that is the way Indian corporate's work horrible, man the lack of connection is because of that not because of bad intention क्यों करेंगे भी असे नहीं तब I've been through all of this it's very depressing to work in अब के पोस क्या थी जोएसे? मैं वसे रिजिनल head of last company I left and was moving towards national role बट तेगे हो गया हो गया बस एक ही चीज़ बचेती है उसका CEO बनना अब यह आता है मेरे पस अब हमें चोटो मोटा CEO बहुत हुँ यारी है टुशन का CEO बहुत है मेरे लिए CEO नहीं आप तो managing director भी CEO भी जाड़ो भी कुदी लगाता हूं दुकान पर दुकान है नहीं यही दुकान है जहां बैड़े जाओ पेड़ के नीचे internet connection लगाओ hotspot बनाओ चालू पढ़ाना हो गई दुकान क्या सोचा आप और क्या ब्रिलियंट entrepreneur हम अपना काम करते हैं जी हम अपना काम करते हैं पंजाबी बोलते हैं ना जो टड़ा anyway let me just search something interesting I think the last numerical we were doing was quite interesting उसमें stoichiometry molar थोड असा लगा था mole concept अब कहबते हैं, हमम molarity वालत वो जी यह यह था ने, I think that was उसके अंदर क्या था यार there was a uh we were doing तो इस नहीं बहुत हैं चंता मत कर रहा है बहुत सारे आने वाले हैं तो भी रुख जाओ अभी रुख जाओ इस फांदिग निमेरिकल विल फॉम वेर विलेफ वह था पेज नंबर टू पर था शैद यह तो पेज नंबर बन है जाल साथ ह मेर वें सबियुख भुष में घांग सब्सक्रांव कि ड्रह आने तो गसमित आप़ कर अवा मैं कुछ लिखवा दिक रहा है? नो, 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 नो. रही नहीं. ओक, है? नो प्रभूब्लम. ओक, कल्कुलेट था... हम कर रहे थे क्ल्... ओक, सो फस्ट पार्ट वस्ट फाइव हंदर्ड सेंतिमितर क्यूब अफ 0.1 MOLAR HCL is mixed with 200 सेंटिमेटर क्यूब ऑफ पॉइंट तू मोलर एं ए वेच सुलूशन और आपको दिये स्पेसिफिक हीट ऑब वाटर इस इवाटर पॉइंट वन एट जूल पर केल्विन पर ग्राम और हाँ इसे अधर जो सबस्क्राइब वह पॉइंग तो निए अधर उट्टा वाटर के बलकिए निए डिल्टा एच जैने निए चेंजिंद इंधिल्पी बिकॉस अपश्चिंधर पहला और इसके अंदर जो स्टेंडर्ड़ चीज मालूम थी वह यह मालूम थी जब वनमोल आफ हाइड्रोनियम आयन कमबाइन विद वन मोल ऑफ ओएच आयन इंधरी हाइड्रोकसेल तो इसके अंदर जो हीट इवाल्व होती है तो फिफ्टी सेवन पॉइट वन किलो जूल्स होती है पर मोल बेस्ट वन मोल की तो हमें पहले 500 सेंटीमेटर क्यूब में इसके मोल्स निकाले थे मालुमें इसके भी मोल्स निकाले थे इसके मोल आये थे हमारे 500 सेंटीमेटर क्यूब 500 सेंटीमेटर क्यूब of 0.1 M HCL is equal to मोल्स is equal to 500 by 1000 0.05 0.05 0.05 and 0.04 0.04 थे पॉइंट जीरोफोर यह सब्सक्राइब के लिए दो पॉइंट जीरो फॉर मोल्स लिए इसके पॉइंट जीरो वन अंदर रह जाएंगे excess. So 0.01 mol of hydronium ion plus 0.04 mols of OH ions. They combine and they give you some. So you know that this will be the reaction and 0.01 will be back. So 1 mol के लिए भी लिए the heat released is 57.1 0.04 के लिए कितना होगा? 57.1 into 0.04 no way multiply and get the answer okay 2.284 2.284 57.1 है इसमें very importantly because you're a beginner you have to know, memorize this value okay the enthalpy of creation of water 2.284 ठीक है whatever okay let's go ढीक है आई आई a आई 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 तो जी, दूसरा पाट, okay, now the question to, which you can try and solve with, is this one, okay, so this is again to do with enthalpy, which is change in enthalpy, during a chemical reaction, the chemical reaction is, you now have 200, होगे है गुस्टन? हाँ जी, हीट इवाल आगई न, रचियो प्रोपोशन सी आगई, इसका अगई इसका निकालना था, एड़ी तो हुए है, 200 सेंटीमेटर क्यूब जब एड़ करें, तो 0.04 मॉली तो बने, एने ओएच के, यह इसका निकारना था, किसका, यह तो एड़ हुआ है, यह दोनों एड़ होते हैं, तब भी तो यह दोनों एड़ तो हो रहे हैं, हाँ, HCl और NaOH एड़ हो रहे हैं, उसी की तो यह है, पर मॉल बेसिस पे, इंथल्पी, हीट इवाल्ड, इफ यू एड़ वन मॉल अफ एड़ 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 एड़, वन मॉल, नहीं, इस तो 0.01 मॉल है, यह मॉल्स, मॉल्लेरिटी दी विया है, इस मॉल्लेरिटी, मॉल्स तो हमने खुद निकाल ले हैं, यह, स्टॉश्योमेट्री से, कि 500 सेंटी मीटर के अंदर, कितने मॉल होंगे, 0.05 मॉल, 200 सेंटी मीटर की उब अफ 2 मॉलर, मॉलारिटी, इनिवेच में कितने मोल्स होंगे इतने मोल होंगे 0.04 निकाला तो अबने खुद है सारा अचा रहा है कुछ नहीं समयन में है कुछ नहीं पूट पूट इस दे अमांट पफ हीड एवाल्ड इन दिस रियक्शन रूल ये था concept था कि जब 1 mol of HCl combines with 1 mol of OH, the heat evolved this this much, they combine in ratio 1 is to 1, ये molarity और volume दिया हुए, यहाँ पर तो that helped us to find the number of moles of HCl ये what I was doing here and this was the number of moles of NaOH, बट ये थोड़े जादा आ रहे हैं, तो मैं इसी प्रवाले का करना दो, 0.04 combine हो पाएगा सिरफ, पहले तो हमने ये दिमाग लगा है, ये रहे हैं, समझागा वस तो रहे हैं, नाव दर नौ दर नुव कॉस्टिन 200 cm3 of 0.2 molar sulfuric acid is mixed with 400 cm3 of 0.5 molar potassium hydroxide solution question is now tell us what is the amount of heat released or enthalpy delta H same, everything is same, just calculate the most, you can see the amount of सब्सक्राइब को मतिलिप्लाइब एफ लिछ थे वायर पाइब कि चुंट कर लो मॉल कंसेफ लगा के and then let's do the second part because question if you see the specific heat of water is also known 200 centimeter cube yeah thousand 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 one liter is two one thousand centimeter cube one day as i say 0.2 liters uh 0.4 what's a 0.2 pardon me this is 0.2 molarity yes okay yes 0.2 very much the main value 0.5 into 0.4 is 0.02 wow no no it's not much multiplication finally you learned multiplication oh ask me some good question what was that oh 0.2 actually what is what is what is what is तो 0.04 is plus 0.04 is equals to 0.04 into 57.1 which would be तो तो पॉइंट पॉइंट फॉर आगा जीक है जीक है अल्एट नाव नेक्स पार्ट अब गुश्टन इस ठीक है यह सही आए सही करें पॉइंट 04 चाह आँ मोल्स पुटू अंडर सेंटीमेटर की अब यह सेंट बॉइंट आगाथिंट यह सेंट अब्रेश मोल्स अबिए नीक तो घ्र गॉएंट अन धर सिर्ट अबस तो लाएबस उंडर संट्यमेटर की वह लगाव्द टै। यह एल्म टीमेटर की नियीं अबस टो फॉट यह लाइट पॉट यह लिये वीटर सेंट पल्स 0.4 4 by 100 into 500 ठीक है x so 0.04 0.04 यह 0.04 है यह 0.02 है लेकिन यह इसमें एक गलती नहीं है यह h2 है तो इसका जो है it will generate into 2 ना यह hcl नहीं है यह hcl नहीं है अच्छा यह sulfuric acid है h2 so every time it breaks it gives you 2 h plus so when it breaks it will give it 2 times the number 0.8 8 yes ओके यो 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 यह रोड़ हुई यह नतीज़ा है प्रैक्टिस करने का को लोगी न पोल h2SO4 यह नतीज़ा है प्रैक्टिस करने का 4.568 4.568 so now okay fair enough okay now because the heat got generated there was water water भी बना उसके अंदर जाके question is how much did the temperature rise in this situation given that specific heat of water which is the amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of water by 1 kelvin that is given to be specific heat of water is given to be 1 sorry 4.18 joule per gram per calorie so you have to find कि इतनी heat जब रिलीज गुई तो कितना पानी जो है वो कितना गरम हो गया temperature कितना बढ़ गया so if you remember the this is per gram per calorie ठीक है तो पहली बात तो यह कि पानी कितना बना होगा how much water would have got with 0.08 mole and this how much water will you create it is 4.8 gram per calorie yes तो पहले तो number of moles of water बताओ कितने बनेंगे solution का mass कितना है total solution obviously solution ही गरम होगी ना है तो हमच सेलूशन इस देर सेलूशन में मास करना है तोटल मास और बोथ but how will you do that if you know मोल्स है मोल्स तो है बट व्यू नीड तो वॉल्यूम उल्स है ना यह वॉल्यूम क्यों नहीं और यह मोल्स है मोल्स निकल जाएगा वेट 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 कैसे इस इस के पॉइंट यह सल्फियूरिक ऐसे इस है तो एक्वेशन बैलन्स एक्वेशन लिखो ह्ट यह सफोर प्लस के वेच इस इकोल टू वाटर कितना बनेगा देखते हैं अब यह सफोर प्लस गरम याद रखना सलूशन गरम होगी तो जो मास लेना है वो सलूशन का लेना है तो एस सोफोर है यह बाइद अबे इस इस एच्चल इट कंबाइन विद एच्चल डबल डिस्टेश्मेंट एक्शन है नहीं जी एच्ची सोडियम ख्लोराइट दिया सेकेंड में पटाशियम अट्रोकसाइट दिया विश्यक्राइट को एच यूर बोर्ड इस वरकिंफाइन मैं बोर्ड इस बिकम स्लोव को के टो एस सफोर होता है ना को कताशियम सलफेट कताशियम सलफेट सलफेट कट एस वरह बालन्स I think this will be 2, oxygen, sulfide balanced, 6, balanced, balanced है नहीं? येस, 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 चार है, balanced है तो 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 वाटर के भी 0.08 मोल्स बनेंगे तो तो वाटर के भी 0.08 मोल्स बनेंगे लेकिन वाटर के भी 0.08 नहीं बनेंगे न, 0.2 बनेंगे, ये तो मोल्स है, नहीं, 0.2 मोल्स तो निकालते दोते हैं, मोल्स तो तो फिर तो लिमिटिंग एजेंट 0.04 ही रहा न, येस, तो 0.04 ही बनेगा फिर ये, नहीं, क्योंकि के भी 0.08 कैसे बना दिया, नहीं, 0.04 नहीं था, 0.08 था, डबल कर दिया, 0.08 ही तो था, 0.08 ही होगा फिर, वाटर भी, बड़ उससे वो क्या निकलेगा, 0.08 मोल्स से, how much, what was the temperature, इस कैसे निकाल हो गया, जो solution बनी ये वाली, इसका temperature कैसे निकलेगा, क्या हुkovा है आल, क्या है, इसका है। बने का यहाहिं खाक यहां ब स्वेटांवां टार टेर कूंडड इनका हाऊ‐च आर्यन होगा का जादा आट अडेल के आट व स्पेसिफध संपनम पढ़ते हैं म, जाक ब्रॉन फो हो प्लॉस का मе एतले में हम ऑन घंख्वां। लका टारो य। अगा सब्सक्रणादते solution है ठीक है? इसमें एक लिक्वेड है just give me one second and I think I will have to close this and because this is not working it has become suddenly for some reason way too slow okay I know why is it slow okay मैं क्या कर रहा हूं just shutting down मैं camera बैसे भी नहीं चल ला एक second I am going to do something and this will जो मेरा laptop है ना that is heating up and it is becoming very slow to write in वो कर रहा है इसको slow तो मैंने इसको cool pad के उपर रख दिया बुखार हो गया laptop को तो आप पंका चला है फैन नीचे चला दिया मैंने pad ओलेंड टिक्वेंड नी है ना किस प्रोसेसर में cpu में सब कुछ है नीचे जहां रखा है महां पर होल होना चाहिए हवा के लिए टेबल पर रखा हूए laptop शुट के लिए ना प्लेस फेरियू है Ryzen GeForce RTX वह वह वा क्या मस्ग्राफिक आए नहीं है वोटा को जरुवत है एड जी फर्सार्ट एक आटीए अटीज वीडियो बनाता हुआ अपने जो श्माइब अप्रोसेसिंग इस वेरी फास्ट फ्माइब वीडियो अप्रोसेसिंग वेरी फास्ट व्माइब वीडियोस आ स्वाइब रहीं इसक विए सब्सक्राइब प्रोसे ठाट बहुं सब्सक्राइब खाला है व्माइब ऑढ प्रोसेसिंग तो प्रोसेसिंग। liquid full you give it some heat okay the mass of the liquid is M the specific heat of the liquid is S specific heat is the amount of joules required to raise the temperature of the liquid by 1 Kelvin for every gram of liquid and theta is the change in its temperature if you know mass of the liquid you know the specific heat of the liquid and you know the theta the temperature change of the liquid now we deal with liquid temperature change of the liquid then the heat which got evolved during the reaction we have already calculated above heat evolved during the reaction gets used to heat of the solution and that heat becomes equal to mass of the solution multiplied by specific heat into delta theta or theta theta is a change you can use anything so heat evolved the delta H of the reaction the heat evolved of the reaction has got converted into this so specific it means for every gram so I have M grams multiplied for 1 Kelvin I have theta Kelvin raise so these for these many Kelvins this represents the total heat absorbed by the liquid and its temperature raises by theta if you see your liquid in the second instance which we are doing you have around 200 centimeter cube of sulfuric acid right and you have 500 sorry 400 centimeter cube of HCl KOH I am sorry I have said that the specific heat of the water is given to be 4.18 Joule per gram per Kelvin every gram of water to raise its temperature by 1 Kelvin needs 4.18 calories okay now if you see this these are liquid only approximately their density same as that of specific heat is same as that of water ज्यादा chemical थोड़ा बहुत डालने से water की specific heat को कोई फरक नहीं पड़ता तो you are assuming 600 centimeter cube of water है आपके पास practically reaction के लिए और उसको multiply कर लो और water की density क्या होती है 1 gram per centimeter cube so every centimeter cube of water weighs 1 gram so 600 centimeter cube of water not exactly water but acid and KOH when they combine also काफी कुछ पानी भी बनी जाता है तो पानी ये बना solution बनी 600 तो उसको 1 gram per centimeter cube से multiply करो so you get 600 grams of solution now this is a weight so this this is water practically so 600 grams of water will absorb the heat 600 मतलब mass multiply by specific heat of water 4.18 per gram per Kelvin theta we have to find temperature कितना बड़ा and you have found some value of the joules I think you found out 4000 something kilojoule by 4.4568 this is what you found out you can calculate the theta which is by how much does the water temperature raise rise because of this okay going to the next page okay let's do one more question you have to be very clear these numericals are coming so all of them are pretty identical if you understand this topic you will know what is happening some heat is getting involved and the principle being used so let's say you have 0.16 grams of 0.16 gram of methane and it is being subjected to combustion O2 and it is being done in a bomb calorie meter so volume is fixed it's a bomb delta use equals to QV yes the temperature of the calorie meter system including water you have to calculate first A what is the heat evolved if this was a case of combustion at constant volume and second case of constant pressure you are given one thing that the thermal capacity of the bomb calorie meter is given to be 17.7 kilo joule per kelvin for increasing the temperature of heat release will heat the heat will release and solution and metal is given bomb calorie meter that will go into both and theta is going to 0.5 degree Celsius is the delta T so delta T is the calorie meter metal made bomb calorie meter which is the combustion of the temperature and the water is and therefore it heats up the calorie meter and the water so you have to think what was the heat evolved with the knowledge that it was utilized to increase the temperature of the calorie meter and water calorie meter for every 1 Kelvin raise this much heat is required so if you are doing 0.5 degrees then it is 0.5 into 17.7 it is calorie meter and you know the 0.16 gram of methane combust CH4 plus O2 if it combines how water is 12 plus 16 so 16 grams combines with 32 grams gives you 12 and whatever so 1 mole plus 1 mole 1 mole 1 mole if you have 16 grams of this you have to calculate how much water got created how much water will 16 gram it is how is 8 18 16 18 grams so if it 0.16 1 tenth so you will have 1.8 grams yes sorry 1.6 1.16 18 upon 16 into 0.16 moles just grams 18 upon 16 do this calculate how much water got generated converted into grams ratio by the way 16 gram is to 18 gram is 16 gram methane 18 gram 100 no right 16 gram 18 gram pan 0.16 gram 0.18 gram no no sir now you should have this sense that how much if it is a constant volume if it is a constant volume then p delta v is not there which means it is everything got converted into internal energy u delta u khan ji kithe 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 पानी भी गरम हो गया पानी भी गरम हो रहा है पॉइंट वनेट ग्राम साव वाटर इस अलसो गेटेंग यूस्ट फॉरी हीट विल जो हीट एवाल्व होगी वो इसको गरम कर देगी एस ठीक है करो फिर एक्वेशन क्या होगी फिरस्ट इस फॉल धंट वॉल्म इस वोल थिंपने पॉ्स्ट वॉल्म उप्सम्ड वाल्म बट्विश इपल्स तो क्यू थी कि अटीक है ची वी डिल्ट ती अटी मिस्ट व्ट इस अट्र में रोल्म हां से लिटे इस इकलो ठीक है, ओके, यह CV किसका है, constant volume, which is fine, बट किसका है, calorie meter का है या पानी का है, calorie meter, calorie meter, लेकिन पानी भी गरम हुआ है, 0.5 degrees से, तोनों ही लिखे मैंने, water and calorie meter both gain the heat, water की specific heat ही तो मैं हमेशे ही मालूम है, 4.18 4.18 joules per gram per Kelvin, specific heat, हाँ जी, इसको बोलते है, specific, 1 gram, 1 Kelvin की दिए, water का तो फिर हम ऐसे नहीं कहा सकते हैं, Q is equals to, mass of the water, 0.18 gram, 4.18, ms theta, ms theta, ठीक है, mass is 0.18, 0.18 into 0.5, 0.5, पिलको सही, अब पकड़ा जागे, water का तो निकाल लिया, Q, heat, ठीक है, constant volume, और उसका, कलोरी मेटर, उसका भी दिया हुए, कि एक Kelvin, उसकी अगर heat बढ़ानी है, 17.7 kilojoule रखते हैं, तो उसका 0.5 उसका भी बढ़ा है, तो half of this, ठीक है, या लिखने नहीं आता, अब यह उसे हैं अब कि अच्छा तर्फ ऑन बार्ट है किसके और ये थी बाउम कैलरी मेटरी की निकाल ली बाउम कैलरी मेटरी का डेल्टा ए कितना है कितना हुआ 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 है कितना हुआ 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 है अब क्यालरी मेटर ने कितना कितना है इनर्जी एब्सॉप कर रहा है कितना हुआ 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 है किलो जूर पर मूद होगे नेगेटिव है पॉसिटिव है अंसर हीट इस रिलीजट लोस्ट बाय दा शिस्टम कुश्चन वाइड कर लिया यह कितना आया यह वाला वाटर ने जो इब्सॉब करा 4.18 यह वजाएगा 0.4 0.8 into 0.5 0.18 ऐशा है दिये रहे वाटर वस 0.18 ग्रम्स वाटर वस 0.18 0.37 0.38 असको थाउजन से कड़ते न अल अल वोड़ वी थियुंड एप्रेंड़ी थाउट थियुंड़ प्रेंड़ी वीडिशाजन ट्रेंड़ीए पांफेड़ीश पॉट है यह ग्रू कि लू़ीश परम्स अग्ड लूड कि अग्ड़ एक और जाना है से सब एक सेड़ एक सेड़ओ एक सेड़ एक सेड़ एक सेड़ एक सेड़ओ एक सेड़ एक सेड़ वेट सो यह व्क्लिड़टेटर हो माच कितना आया बॉटर ने कितनी हीट लिया वॉटर में सब्सक्राइब करें थuğ ऐखिया 376 ko two kilo joules तो टोटल कितना आगया यह है यह आजए आ बहुत दो जगा पे गई नहीं तो जगा पे गई ना हाँ हीट इवाल्ड है हीट इवाल्ड है 9226.2 ओके second part is do the same thing at constant pressure now that means now you will have to write the equation and calculate that extra delta NG RT N2 minus N1 N product minus N CP क्योंकि वहाँ पे जो delta H होता है उसका क्या formula था delta U plus delta N RT है ना NG RT we will have to find delta N first NG equation लेक लेते परे लेक लो वो equation ही decisive है तो कि उसमें delta N आना बहुत ज़रूरी है कि अच्चा को अच्चा को अच्चा की प्रेसेंट में बर्न करते हैं then is a guess तो water vapors ही निकलेगा या फिर water liquid form निकलेगा water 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 vapor की फॉर्म में निकलेगा या फिर liquid की फॉर्म में liquid liquid ही निकलेगा है तो अच्चा की वो अगल वे प्रेस फॉर्म में तो फिर उसको भी आड करो नहीं water combustion है तो क्या हो गया इसे डेल्टा एंजी तो जीरो है वही समझ नहीं है मुझे इस डेल्टा एंजी जीरो इस डेल्टा एंजी जीरो सब्सक्राइब इस थोट पॉसेस से फ्यू बैलन्स तैम डेल्टा एंजी जीरो एक मिनिट और क्या दिस इस फोर और नहीं और जीरो ही हो तो फिर आंसर तो रिमेंद अंचेंज ना अंजी बट होना तो ग्यास दिस में चाहिए वाटर भी यह चैक क्या होगी अच्छा तभी मैं बोच सोट रहा है कि नहीं हो तो अच्छा है क्योंकि हमें वन मिल जाता मतलब वो डिफरेंस मिल जाता हमें कि वी कुड आव अच्छा एक इस में सिरफ एक स्टेप है जो मैं विड लाक तो तेल यू विफोर वी गेर इंटो दा क्याल्कुलेशन वाटर एक्विविलेंट का जो कॉंसेट है ना ए लेट मी जुस्त चेल यू वाटर वाटर एक्विलेंट आव बाम क्यारी मीटर नहीं एक मिनिट प्रिष लिक्विड लिक्विड एक वाटर एक्विलेंट एक्विविलेंट ओफ बाम क्यालोरी मीटर एक कॉंसेट होता से नहीं कभी यह वाटर एक्विलेंट नहीं ओके लेट में जुस्त तेल यू वाट इस ओके वाट इस ओके वाटर इस वाटर एक्विश्ट करेंगे नहीं कुछ नहीं करा रीडिट वरी किरफुली तो हमें क्या करना होता है जैसे हमें वेसल का 17.7 दे रखा था ना मास सॉरी स्पेसिफिक हीड दे रखी थी थर्मल के पैसिटी थर्मल के पैसिटी ओके नाओ लेट से थर्मल के पैसिटी रीड बसोरा पैसिटीन वेडियार क्या जाओ क्या अवप्य बस्च टोल में यह थर्मल केपैसिटी दी विए है यह थर्मल केपैसिटी यह स्पेसिफिक हीट होती है उसकी यहीट कापैसिटी है हीट केपैसिटी मत अब इसमें अजम्शन ही होती है क्यालरी मीटर अगर क्यालरी मीटर पानी का बना होता हमें, before we use 17.7, so this conversion of the weight of the vessel into the equivalent weight of water, okay, is the process of, I am just having a look at it, what is the easy water equivalent को convert कैसे करते है, उन्हें थर्मल केपसिटी दिया है, है, so if you are given weight of this, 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 it was one sentence, water equivalent, the water equivalent of a calorie meter is the mass of water that would absorb the same amount of heat as a calorie meter when the temperatures are raised by the same amount, so water nikaalने के लिए, equivalent nikaalने के लिए हमें करना पड़ता है, heat absorbed by the calorie meter, divided by temperature rise of the calorie meter, तो उसका water, और यह क्या होता है, thermal capacity, thermal capacity, thermal capacity of calorie meter, जब बॉन्हें क्यों गहते हैं, bomb territory, oh there is a word, wait, there is a reason we will have to see, heat capacity, okay, यह मने पड़ा है नहीं पूरा मिस्कर दिया हमने, bomb, steel का बना होता तूटता नहीं है, heat is inaccurate, chemical reaction में, endothermic, exothermic, heat, the heat capacity of a substance, in this experiment the calorie meter consists of the instrument and 100 grams of water inside it, ideally the component of calorie meter should absorb no heat, but the component of calorie meter always absorbs some energy from the system, the heat capacity of the calorie meter is equal to the quantity of heat absorbed by the calorie meter for each one degree rise in temperature, यह तो सही कर रहा हमने फिर, the heat capacity of the calorie meter must be decided experimentally, heat lost by hot water is equal to heat, फिर कर रहा तो हमने सही है, heat capacity, okay, let's, let's do this question, let's see if we can solve this, of heat capacity, कि मझे लगता हमने calorie meter चोड़के नहीं, we did a mistake, anyway, see if you can understand how the heat transfer happens here, so now this is what is happening, 50 milliliter of water at 40 degree is added to a calorie meter containing the so-and-so, at after waiting for the system to the final temperature reached a system, calculate the, he is indirectly telling us that the calorie meter is also absorbing some heat, so you are adding hot water in a cold water, right, ये दोनों equilibrium में आ जाजाएंगे, और, और final equilibrium ये है, तो जो भी hot water है, उसकी heat एक तो इसको मिलेगी, 50 milliliter of 17.4 को, और balance जो मिलेगी, वो मिलेगी, calorie meter को, तो whatever heat is coming, so this is your calorie meter, and water, and water, right, and you are adding another vessel you are taking, with 50 ml, and 40.5 degree, degree, okay, and so you pick up 500 ml of this, and shift it here, ये आवाज आ रही है कहीं से, ये सर, शंक, सर वो अधिलिक उपर से आ रही है, okay, 500 ml, and if you, this is, this is at 40.5 degree, it's hot, so it will lose some energy, how much energy will it lose, 500, multiply by, sorry, 50 ml का मतलब, it is 50 grams, assuming the density of water is 1, 50 grams into, specific heat is 1, theta, theta, theta will be 40.5 minus 28.3, ये दिख रहा है, equilibrium temperature, this is the heat lost, and now the mixture will become how much, 100 grams, total, and 50 ml को receiving side पे 50 ml है, so, और 50 ये भी आ रहा है, ये वाला, तो इसका temperature था 17.4, और वो बढ़िया कितना हो गया, 28.5, so 28.3 minus 17.4, plus some heat will be absorbed by the calorie meter, let the heat capacity of calorie meter will be, x and the, इस पिख जख जख जाए है, इस ने है थिए जड़िया काल मेतर पहला है, 50, 50, 50, आपल टेरे, heat capacity नी काल में काल रहा है, इस अहले है, फूट गउल रहा है, इसे भाला है, but what is a, heat capacity is the mass, sorry, heat absorbed for per unit Kelvin, if this is x you have to calculate per unit Kelvin basis तो इसने heat x पी ली तो ये आपकी heat released by the hot water है ms theta is equal to gain gain is on this side ये 50 होना चाहिए ये 100 जो gain करा जिसने temperature को cold का 17.4 डिग्री से हो गया ना वह पचास ग्राम है 50 ग्राम ये भी दिया हो है 50 ml तो 50 ग्राम से ये भी 50 ग्राम है ये भी 50 ग्राम है 50 so 50 ग्राम of hot water goes in 50 ग्राम of cold water so this is the heat lost and this is the heat gained plus x into heat capacity of the calorie meter calculate the heat capacity of the calorie meter to do that I have to find something what was the heat capacity definition no that was water equivalent you told me just now heat capacity sorry sure so heat capacity का एक फॉर्मला होते है प्राम है प्राम प्राम है देटका फ्राम है अहार्ट है आए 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 ये के एए उन देट सथ into the mass of the substance into the change in temperature the heat capacity of the calorie meter so if we say that the heat released 50 grams into 40.5 is how much 50 into calories into 4.18 so the total heat which is lost by 50 grams comes out to be 2550 2550 is the heat lost by the hot water the heat gained by the cold water is this so the heat gained by the cold water 50 grams is going to be 2280 okay so it's 50 into 28.3 into 4.18 2280 so the net heat available to me the balance heat available to me is 270 joules so this much heat is available to calorie meter okay plus meter ke paas agar may heat ki baat karo 19 degrees ka temperature badla divided by 19 point kitna temperature change 40.5 minus 17.41 kitna 2 3 kitna temperature change ho final temperature mixture kitna 28.3 toh how much is the change in temperature of the total mixture from where it was 17.4 say 28.3 kitna haja gai hai 1 0 10.9 ok so you are at 10.9 I think we've gone in different tangent right now 10.9 degrees so if the heat is available at balance heat is 270 and the overall change in the temperature is because it says equilibrium which means your calorie meter 10.9 degrees so divided by total heat available to calorie meter divided by 10.9 the calorie meter 10.9 change delta so every Kelvin of calorie meter will require this much heat too that is its heat capacity per Kelvin basis how much heat does it require that is not clear to me 0.16 bomb kalorimeter to think we should have no it's direct bomb kalorimeter huh yes yes one प्रेट से एंटार पीति तें जा देगा एक सटेंड़। झाल just give me one second heat of combustion जो है हम जो निकाल रहे हैं वो कितने के लिए निकालते हैं वन मोल के लिए राइट whenever we find delta H you had written one thing right when you wrote this formula CV delta T कहीं लिखा था you had written on the CV delta T somewhere you had written but the actual formula is CV delta T into one one mole के लिए होती है calculation if you calculate the heat of combustion of methane if you're calculating the is it for 0.16 gram or add constant to volume just give me one second I think है is तो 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 हुआ हुआ तो झाल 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 so bomb calorimeter is used to measure the heat of reaction at constant volume it gives you delta u okay the steel container resembles a small bomb the container is immersed in a water bath and constant temperature is maintained till the moment reaction occurs by adding or removing the heat from water the calorimeter is generally used to measure the heat of combustion of a combustible substance by burning it in pure oxygen supplied to the steel container the container is immersed in a water bath and constant temperature is maintained until the moment reaction occurs by adding or removing heat from water okay so constant temperature conditions are maintained the volume of the reaction chamber is fixed so p delta v must be zero for all the reactions the walls of the container are very rigid so the volume change is zero the heat is thus absorbed at constant volume as p delta v is zero and no expansion work is done so therefore in the equation delta u is equal to qv plus w is also zero therefore the heat of reaction measured in the bomb calorimeter is nothing but the heat of reaction at constant volume and corresponds to only internal energy because there is no work done so delta u becomes equal to qv so delta u becomes equal to qv this we have also read it this we have also read it this we have also read it this we have also told it without understanding it without understanding it okay now if you change the apparatus the same apparatus to measure the heat change at constant pressure what you do instead is you add two nested capped cups made up of styrofoam styrofoam so what you do is you keep two nested styrofoam cups and what you do is it is an insulator like an adiabatic wall meaning cover it and you have the calorie meter whatever instrument you are using is nested and capped made up of styrofoam this calorie meter is known as a coffee cup calorie meter the delta is clear the change in the temperature is very fast and can be easily measured we can use the relation to find the heat of reaction at constant pressure if we have determined the heat capacity of the calorie meter and its content before the reaction so okay so if you okay so now we can find the we can use the relation to find the heat of reaction at constant pressure if we have determined the heat capacity of the calorie meter and the contents before the reaction qp is given by cp delta t qp is equal to cp delta t the cup is made up of styrofoam and the thermometer absorbs negligible amount thermometer bomb calorie meter bomb calorie meter and the thermometer thermometer which is called lab lab wala haa lab wala yes lamba yes you are right i think we should be able to do now i think where was the where were we lacking actually okay so temperature raise johora let's do one thing let's solve one question because we got carried away by the concept of water equivalent but we did not use it anywhere because it was the heat capacity it was the specific water equivalent word it was not the word so let's use it enthalpy of okay let's do some numericals again on this so that we get proficient and abh yeh bhi meh naih meh ko lagta hum naih thik hai kara hai except that liquid part i think woh nr t mein alag aega hundred percent cv delta t was fine the what you calculated but let's do one more numerical on this okay so question is you have 1.5 grams of carbon hum naih grafite ka kara ta question of is burnt in calorie meter okay and it is given that the heat capacity of the calorie meter johan pehli bar use kareenge abhi pichle mein bhi kari but the heat capacity of calorie meter is given to us as 8.930 kilojoule per degree okay heat capacity and the temperature of the water jacket johan pehli johan pehli johan pehli regenerate johan pehli woh paani ko pausan ka dhi jati baum calorimeter ko heat ander ni rakt baar kheech lete usse panie me panie temperature johan pehli dhubo dhate hai we keep a thermometer so now in this experiment what is happening is that the water jacket johan taraf johan pehli johan pehli this is not inside this is only a cover okay so this is the 20 degree centigrade hai hai 25.51 degrees centigrade okay so this is the water temperature initial and this is the final water temperature so 5 degree ka temperature badh gaya question is what is the delta u for combustion of one mole of carbon क्योंकि याद है हमने जब निकाला था तो one mole के लिए निकाल रहे थे हम इसने पूछा है दिया तो तो डेड़ ग्राम experiment के लिए but asking for molar combustion of carbon just give me five minutes try and do this प्राम प्राम यह बढ़िया कोश्चन है क्योंकि यह बॉम कैलरी मीटर है and remember what we have done it is surrounded by water right if you if you remember this is what I said the calorie meter is surrounded by two nested and capped cups of styrofoam ऐसा कुछ लिखा नहीं है तो यह तो पक्का हो गया कि this is a case of measurement of internal energy not uh delta h yes तो अब हमें calorie meter के बारे में भी मालूम है we know quite a lot about calorie meter calorie meter का जो heat capacity है वो हमें पता है तो calculate की एक एक degree के लिए calorie meter ने कितना वो जूल पर मोल नहीं हाँ ठीक है पर नॉट पर मोल यार इस पर डिग्री सब्सक्राइट का फॉर्मॉला होते है का का क्यालरी में अधाे वाट क्यालरी मेंटर का देखल के लिए विए यह नहीं also증 का जंडल फॉर्मॉला है जरेगरी में ते अच्छा थेख है ठश्चीं अबाट टे नो निकालते तेक लिए फीता कितना में बारा तीटा कितनाbility खुद कितना कैलरी मीटर ने ले लिया दे कैलरी मीटर एंड वाटर आरेट सेम यह बाहर इसका जो टेंपरिचर है कैलरी मीटर का और जो वाटर से बेथ रही है पूरा पानी वाटर या कैलरी मीटर झालर आरेट सेम इस चाहिए 89.3 या 89.893 फिज्स ऑफ यह बाउम कैलरी मीटर 8.930 एट पॉंट नाइन थ्री में जी इंटो थीटा किलो जूर पर मॉल्ट एसर आगी उसकी बॉम किलोमेटर की हीट अब्सॉर्ब ठीक है आगई कितने हैं तो उसकी हीट अब्सॉर्ब कितनी आगी फॉर्टी नाइन पॉर्ट टू हाँ जैसे ही है 49.2 किलो जूर्स ठीक है यह तो हीट चली गए इसके पास अच्छा अब कैलकुलेटर करते हैं नंबर और मोल्स अफ कार्बन कितने अवेलेबल है 1.5 ग्राम से हुआ है जो हुआ है 1.5 ग्राम से हुआ है यह पार क्या निकलना है वाटर काना वाटर वाटर से कहले हम देना है कार्बन है अच्छे अब नौट एबल तो अंडर्स्टेंड यर क्वेश्चिन यह मैं कार्बन यह तो कैलकुलेट दा यह मोलर कमबस्चिन हीट ऑफ कारबन जो एक्सपेरिमंट हुए देड़ ग्राम के साथ हुए देड़ ग्राम इतनी हीट रिलीज करता है तो एक मोल कितनी करेगा स्टोशियमेट्री पहले देड़ ग्राम की निकाल लो एक ग्राम मुलब थी एक वाटर का जो चेम्ट एपरेचर हां वन पॉइंट फाइव अपॉइंट येस एट वोड़ी 15 अपॉइंट वाटर ने खीच ली है वोड़ी स्पेसिपिक हीट कितनी होती है अब उसे पानी में बहिदने की जुरूत नहीं है पानी में इतनी गई होगी है क्योंकि कुश्चन में यह नहीं पूछा कि वाट इस राइज रेज इन दर टेपरेचर ऑफ दा मॉटर तो तो हम इसको एकोड़ एमस थीटा करते हैं यह जो हीट निकली खीच ली पानी के जो हीट रिलीज हुई उसको लेकर साथ सारा पानी में डाल कीच लिए इतना पूछा है कि अब यह वन एड़त मोल ऑफ कार्बन जलने से इतने किलो जूल पैदा हुए है वन एड़त ऑफ कार्बन जलने से इतने किलो जूल है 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 निकुस्ट ने डिद्ध वह वीड़ति है इनकीसी अवाज पूरे होई थे अगला है इसका है लुजर फॉन एड़त ओफ मोल ऑफ कार्बन जनरेट हो मज़ वीट इन सामच एट एट एंट लोट ग्लीट वीट ग नहीं एक मों 49.2 कर रहे हैं वन बाइ एड़त मोल वन मोल नहीं तो टेंपरेचर जो रेज हुआ था वो वाटर जैकेट का हुआ था और वो हीट कहां से आई थी किसी चीज का वन नेट इतना है तो उसका फुल कितना होगा मल्टिपलाई तो होगा किसी चीज का वन नेट फिफ्टी है तो फुल कितना होगा किसी चीज का वन नेट तो टेंन है तो फुल कितना होगा एटी नहीं समन में आया नहीं समझा आगे आगे है ना ठीक है तो फिस्ट आगे होगा भी क्षन इव्ड़यो आगे क्रज़क्ग wydस अधन दॉल्टाlegen let's do another one so let me go to the next page I think we will we did not understand the experiment and the language so now question is you have one gram of one gram of olive oil yes and it was completely burnt in pure oxygen in a bomb calorie meter the temperature of the water bath increases from so there is a water bath okay which the temperature increases was 22 degree to 26.049 degree question is how many calories dietary calories are present in the olive oil per gram which means heat of combustion कितनी है olive oil is burnt in a bomb calorie meter with the help of pure oxygen so this is the change in the temperature of the water jacket surrounding the bomb calorie meter I think we did not understand that the water change actually that water jacket temperature raise is happening because of the heat being pulled from bomb calorie meter okay question is first question is what is the dietary calories present in one gram of and the heat capacity of the calorie meter so question is oil का जो जो पर ग्राम कैलरिफिक वैल्यू है वो कितना है उसकी nutritional value कैलो या dietary value कैलो उसकी पर ग्राम बिस्स पे कितनी है कैलरी में और heat capacity of the calorie meter is given to be 9.32 किलो जूल पर डिग्री and the equation of combustion is C57 H104 O6 plus 80 oxygen gives you 57 carbon dioxide plus 52 water so calculate the change in internal energy of the one mole of glyceryl triolerate okay यह जो होता है chemical यह olive oil है what you were asking me this is olive oil and popularly known as glyceryl tri polyate polyate C57 or C80 कै यह C57 H104 O6 plus 80 oxygen yes now do it very carefully because you know now that Q calorie meter जो होता है that is the essentially the heat which is heat absorbed by the bomb calorie meter is the one which is released to the water okay right so वो heat आई कहा से olive oil के जलने से so in your bomb calorie meter experiment और इसे दिया कि इस बूर्ट in pure oxygen in bomb calorie meter कहीन ही दिया कि इस the case of two nested styrofoam insulator nothing is given so this is your bomb calorie meter which looks like a bomb and इसके अंदर there is a place some electrical ignition is there जैसे शम्शान घाट में जलाने के लिए होती है बंदे को यह आईल रखा है और इसको जला दिया है यह जलाया आईल को और वो आईल जो है वो जला और यह आपका अपना अपना the temperature of the surrounding water raised from 22 degree to 26.09 यह temperature है तुर देल्टा थीटा कितना हो गया हमारा 4.049 degrees और हमें जो heat capacity दी है of calorie meter वो दी ही है this is h heat capacity of calorie meter so the heat which is released inside the calorie meter will be 9.032 kilo joules per degree हमारे change in degree 4.049 and this is since it is released it is minus 36.57 kilo joule okay आगे heat released कितने gram ने release करी है ये इसकी dietary value है पर gram basis पर याई ना ये so if one gram of olive oil burns in our body it will release this, this is a calorific value so you can see bombs calorie meter बड़ी सही चीज़ है आप organic compounds के भी जो आप खाते हो आप खाते हो उसका भी अब calorific value निकाल सकते है with the help of this experiment very nice heat निकालने के लिए delta U निकाला है भी हमने इसकी पूम पर पानी निकाला है ये तो indirect method है बोल रहे हैं लेकिन अगर जहां से देखो तो या तो delta U निकालने के काम आता है बड़ अगर insulated होगा और heat escape नहीं हो पाएगी कहीं पे वो पानी वानी के अंदर तो the situation will change तो फिर delta energy, बड़ देल्टा डीवी कर सकते हैं बसे delta H निकालने के लिए the molar, the heat capacity at CP, CP will have to be used then अब एक तो हमने यह समझ आगया कि bomb calorie meter के अंदर हो क्यार है, how to use the heat capacity of the calorie meter that is the actual heat generated which is pulled inside the water, water is being used to see how much is the temperature change, but calorie meter is the source of heat which changes that total heat के लिए calorie meter के heat capacity करना है और change in temperature के लिए we have to use the water this is the way, because we didn't study the experiment we were guessing around तो हो नहीं रहा था, anyway let's do next one hopefully जिसके अंदर we get an opportunity to use that what you just said heat के बाना सकते है वो क्या होता है calorie meter हाँ, मतलब कहां से बना होगे गर के अंदर how will you get electrical ignition how will you get a steel jacket and all that have you seen the diagram Amazon नहीं कुछ नहीं सकता not possible, very dangerous actually should not even try हाँ, okay, next question very interesting and I think this part will be more interesting so, a calorie meter we are doing an experiment which is very rapid and exothermic so, HCl plus NaOH gives NaCl plus H2O and 50 ml of HCl is being used in the experiment and the experiment is written it is a coffee cup experiment coffee cup calorie meter it is not a bomb it is a coffee cup calorie meter so, 50 ml of HCl and so, this HCl is one molar okay, and then this is added to 50 ml of 1 molar NaOH okay and the mixture is now stirred by the way calorie meter में भी एक stirrer होता है but anyway the mixture हमने तो stir mixing के लिए कर रहा है and the temperature of the both पहले था 25.5 and 25.5 the temperature of the both after the reaction becomes 32.2 degree it's a rapid exothermic reaction rapid exothermic reaction okay 32.2 and the solutions are very very dilute so, if you can assume that the specific heat is of the solution is same as water it's a very dilute specific heat of the final solution is approximately equal to that of the water but the 4.18 joule per gram per degree or per kelvin doesn't matter really the density of the molar per hcl is given to be 1.02 grams per 1.20 grams per milliliter per milliliter and that of the NOH is given to be 1.04 grams per milliliter you have to find please find the delta per mol of hcl you have to find how much is the delta h when this reaction happens obviously this is heat of neutralization enthalpy of neutralization this is the first we have done identical in the mole in the mask but we should know because we know that the temperature mixed after that the extra point in the calorie meter which is very important it's a coffee cup calorie meter it's not a bomb calorie meter that is correct so you have to find the heat which is absorbed by the solution which made and the temperature because it was 32.2 so you have to find the heat absorbed by the solution which means you will you will have to apply ms theta which I had explained in liquid if you are given a liquid which absorbs heat it is ms theta now you know the specific heat of solution is same as water theta is known m you can find solution mass that you can find it 50 ml of hcl of this density will weigh how much mass is equal to volume into density this is also volume into density so you know the total mass of the solution mass cannot be created or destroyed on both the sides it will remain same law of conservation of mass left hand side may go right hand side may go hello yes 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 or no yes yes no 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 okay okay so left side you know the mass of this you know the mass of this so you know the mass of the solution also ms theta and you know how much is the heat being released okay okay so which is the final temperature of the solution is that remember there was no water body surrounding it which absorbed the heat in fact this this whole bomb calorie meter was not surrounded by water absorbing sorry heat absorbing water jacket instead you insulated it heat heat so coffee cup calorie meter you know you know reaction solution temperature you know this reaction combustion which internal energy are you know but here solution temperature you know there is no use of the calorie meter heat capacity when you mix them reaction happens it's a rapid exothermic reaction heat gets released etc 7 degree change in temperature if there is a 7 degree change in temperature you know the mass of the solution ms theta is the heat released right question tha ki one mole of hcl se kitni release ho ki i used 50 ml of 1.02 grams roughly i had 52 51 grams of hcl available with me from mass is equal to density into volume mass is equal to density into volume this is my density this is my volume so i have 51 grams of hcl and noh mixing together to create and what is this 50 into 1.02 52 grams total mass of the solution is 103 grams so i have 103 grams which is mass of the solution which undergoes a temperature change of 32.2 minus 25.5 into so this is m specific heat water ke barabari treat karna hai theta this is for how much this is for 51 grams of hcl you one mole of hcl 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 to kya hcl one mole of hcl kya weight hcl by the way one mole of hcl weight hcl 36.5 grams so you can accordingly change this that this is my heat generated for 103 to 2.9 kilo joules is the heat which is absorbed by the solution there is no water jacket surrounding it's a coffee cup calorie meter अब आपने ये सारी के सारी heat release करी और इसको आपको convert करना है per kilo joule sorry per joule basis पे sorry per mole of hcl के basis पे convert the find the number of moles available कितने moles थे molarity के हिसाब से one molar थी ये तो one molar थी 50 हमल था 50 वे हजार 50 वे थाउजन इंटो one 0.05 moles are available 0.05 moles of hcl are available and they are being used 0.05 moles of hcl generates this much heat 2.9 so one mole will generate minus 2.9 upon answer okay at around 10 I would need some rest also and have some personal work also thank you to to the तु कि अगल